Hello everyone and welcome to Abhishek Products. Recently हमने दो वीडियोस अपलोड किए थे, एक था EVOLIS PRINTER के डेमो के बारे में और दूसरा था डेटा कार्ड एच डी थ्री सिक्सटी के डेमो के बारे में। उन सारे वीडियोस के अंदर आप सभी का एक ही क्वेश्चन था कि हम PVC card, thermal PVC card printer क्यों यूज़ करेंगे जब इसकी कॉस्टिंग प्रोडक्शन की इतनी ज़्यादा आती है। आप में से कईयों का कहना था कि सर हमारे पास इस तरह की एक फ्यूजिंग मशीन है हंड्रेड कार्ड और एक ट्वेंटी कार्ड की, जिससे जब हम कार्ड बनाते हैं तो उसकी कॉस्टिंग सिर्फ फोर रुपीज़ आती है। कुछ कस्टमर्स ऐसे थे जिनका कहना था कि हमारे पास कोल्ड LAMINATION की मशीन है, साथ ही साथ इस तरह के आईडी कार्ड के डाई कटर है और एक रोटरी कटर का इस्तेमाल करते हुए हम लोग हमारे ID CARDS बना सकते हैं just within five rupees. And कई सारे कस्टमर्स ऐसे थे जो dragon sheet यूज़ कर रहे थे और AP film का इस्तेमाल करते हुए और पेस्टिंग फ़ोटो स्टिकर का इस्तेमाल करते हुए आईडी कार्ड बना रहे थे। ये सारे मेथड्स यूज़ करके आपकी कॉस्टिंग सिर्फ पाँच से छः रुपये से ज़्यादा नहीं आती, बट फिर भी हमने आपको कहा था कि आप एक thermal PVC card printer use कीजिए ताकि आपकी आईडी कार्ड की रेंज बढ़ सके। और जब आपको पता ही होगा, अगर आपने मेरा पुराना वीडियो देखा हो तो पीवीसी आईडी कार्ड बनाना एक thermal printer के थ्रू आपको उसमें कॉस्टिंग पड़ती है average thirty rupees per card. And common question था कि इतना महंगा कार्ड क्यों बनाएं जबकि मार्केट में दस रुपये, बीस रुपये, तीस रुपये में आईडी कार्ड बन जाते हैं, बनाए जा सकते हैं हमारी पुरानी MACHINES में, छोटी MACHINES में। सर उसका रीज़न और उसका कारण ये है कि जब आप एक thermal PVC card printer use कर रहे हैं, आपका जो मैनुअल लेबर है वो ज़ीरो हो जाता है। आपका जो प्रिडिक्टेबल टाइम है प्रोडक्शन का वो डिफाइंड है, आपको पता होता है कि कितना टाइम लगेगा। दूसरा, इसके अंदर जो कार्ड क्वालिटी की प्रिंट आएगी उससे बेटर कार्ड क्वालिटी आप दूसरे किसी भी मेथड से नहीं बना सकते। तीसरा, अगर आपको कभी भी कस्टमर को सैंपल देना है, इमीडिएट सैंपल देना है, तो वो सिर्फ और सिर्फ इसी मेथड से पॉसिबल है, पीवीसी कार्ड प्रिंटर के मेथड से। और इसका पहला प्रोडक्शन और इसका आखिरी प्रोडक्शन, यानी फर्स्ट कार्ड जो आप प्रिंट करेंगे और हंड्रेड कार्ड या थाउजेंथ कार्ड जो आप प्रिंट करेंगे, उन सभी की क्वालिटी एक जैसी रहेगी। बट जब आप फ्यूजिंग मशीन यूज़ करोगे या फिर कोल्ड LAMINATION मशीन यूज़ करेंगे या फिर किसी भी तरह का दूसरा dragon sheet का मेथड यूज़ करेंगे, तो उन सारे केसेस में कलर हमेशा वेरिएशन होगा, क्योंकि पहले आप उसे प्रिंट कर रहे हो फिर उसे LAMINATION कर रहे हो, और इन सारे प्रोसेसेस के दौरान उनकी colour quality, colour shading change हो जाती है। बट जब आप एक पीवीसी कार्ड प्रिंटर यूज़ कर रहे हैं, आपका डायरेक्ट सिस्टम से डायरेक्ट प्रिंट आ रहा है और आपकी क्वालिटी आपके हाथ में होती है, प्रोडक्शन आपके हाथ में होता है। इसके लिए आपको कोई हेल्पर की ज़रूरत नहीं है, आप अकेले ही काफ़ी हैं पूरा काम करने के लिए, आपको बस डिज़ाइनिंग आनी चाहिए। तो यस, इस प्रिंटर का फ़ायदा ये है कि ये आपको कार्ड क्वालिटी देते हैं, कार्ड में प्रोडक्शन की कंसिस्टेंसी देते हैं और आपका जो कॉस्ट होता है प्रोडक्शन का वो आपको एकदम स्ट्रिक्ट रूल पे पता होता है और आपको किसी लेबर की ज़रूरत नहीं होती और आपको कोई ज़्यादा टेक्निकल नॉलेज की ज़रूरत नहीं है। ये प्रिंटर हम सजेस्ट कर रहे हैं सारे कॉरपोरेट ऑफिसर्स को, C S C centres, e Seva, Mi Seva, A P online, T S online, Aadhaar Kendra, online Seva Kendra को। और अगर आप एक कोई बड़ी कंपनी चला रहे हैं जहाँ पे आपको अपना खुद का प्रोडक्ट, खुद के एम्प्लॉयज़ के आईडी कार्ड खुद बना के देना चाह रहे हैं, अपने एम्प्लॉयज़ को ऑन स्पॉट रजिस्ट्रेशन करना चाह रहे हैं, तो उस केस में ये दोनों ही MACHINES आपके लिए परफेक्ट है। दोनों ही मशीन जो है पीवीसी कार्ड टेक्नोलॉजी के ऊपर बनी है और आपका जो भी एम्प्लॉय जो रजिस्ट्रेशन कर रहा होगा दूसरे एम्प्लॉयज़ का, या फिर अगर आप खुद कर रहे हैं तो आपको टेक्निकल नॉलेज की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा स्पेस की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा मेंटेनेंस की ज़रूरत नहीं है और आप इंस्टेंट सर्विस दे सकते हैं। बाकी सारे मेथड जैसे कि हमारा फ्यूजिंग मशीन का या फिर कोल्ड LAMINATION का या फिर AP film का या फिर हमारे हॉट LAMINATION का जो मेथड होता है, उन सारे केसेस में आपको पहले वेट करना पड़ता है, सारे कार्ड्स इकट्ठे करने पड़ते हैं, कार्ड जो है 10-10 की सेट में पहले तैयार करने पड़ते हैं, फिर प्रिंट करना पड़ता है। But PVC ID card printer use करते हुए आपको minimum quantity of printing, MOQ जो होगा आपका प्रिंटिंग का, वो होगा वन पीस। तो अगर आपका रिटेल बिजनेस है तो बहुत ही बढ़िया बात है कि आप PVC card printer use कर रहे हैं, क्योंकि रिटेल में एक एक दो दो पीस का ऑर्डर आता है। और अगर आपका खुद का कोई स्कूल हो, आप स्कूल के प्रिंसिपल हैं, आप चाहते हैं कि आपके बच्चों का डेटा कहीं बाहर लीक ना हो, डेटा सेव रहे, बच्चों के फ़ोन नंबर्स और बच्चों का एड्रेस, जो कि आज की डेट में बहुत इंपॉर्टेंट है। स्कूल्स नहीं चाहते कि अपने स्टूडेंट्स का डेटा कहीं मिसयूज़ हो मार्केट में, कहीं लीक हो, तो आप ये पीवीसी कार्ड प्रिंटर ले लीजिए। भले ही कार्ड की कॉस्ट थोड़ी सी ज़्यादा आएगी, बट आपका डेटा आपके इन हाउस रहेगा, सेफ रहेगा, कहीं लीक नहीं होगा और आप अपने किसी भी टीचर या फिर एडमिनिस्ट्रेशन स्टाफ को आसानी से ट्रेनिंग दे सकते हैं ये कार्ड प्रिंटर यूज़ करने के लिए। तो ये था reason why you should use PVC ID card printer instead of other methods. And thank you for watching the video. और इसी तरह के क्वालिटी कंटेंट के लिए आप हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब तो कर ही सकते हैं, साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जहां हम ऐसे ही छोटे-छोटे अपडेट्स देते रहते हैं। Thank you for watching the video. This is Abhishek.